हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बिल्कुल, मैं लाली वर्मा आप सभी का magnet brains Hindi medium में बहुत बहुत स्वागत करती हूं। प्यारे ग्यारहवीं कक्षा के होनहार विद्यार्थियों, लेकर आई हूं आज आपकी ही पाठ्य पुस्तक दिगंत भाग एक का पार्ट चार lata mangeshkar जी से। पता है ना आपको, bejod gayika lata mangeshkar जी, लिखा है कुमार गंधर्व जी ने। इस वीडियो में हम करने वाले हैं इस पाठ का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जिसके साथ ही हम देखने वाले हैं एक बार फिर से पुनः कुमार गंधर्व जी के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें, उसके साथ ही bejod gayika lata mangeshkar जी के जीवन से और उनके गायन से जुड़ी कुछ अद्भुत बातें, उनके स्वरों की तल्लीनता, उसके उनके गानपन की विशेषता, उनकी आवाज ही उनकी पहचान, और ऐसी गायिका जो हमेशा शीर्ष पर रही। अपने संगीत के क्षेत्र में लगभग 50-60 वर्ष बिताने के बाद भी हमेशा शीर्ष पर बने रहना अपने आप में एक उदाहरण है। तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं। मैं आपसे यही कहूंगी कि मेरे साथ आप शुरू से लेकर एंड तक बने रहिएगा, तब जाकर आपको ये पाठ भी समझ में आएगा, संगीत का अर्थ भी समझ में आएगा, चित्रपट संगीत क्या है, शास्त्रीय संगीत क्या है, ये सब आप समझ पाएंगे। तो आइए हम चलते हैं सबसे पहले कुमार गंधर्व जी के जीवन परिचय की ओर। कुमार गंधर्व जी जन्म हुआ 8 अप्रैल 1924। प्रश्न पूछ लिया जाए कि कुमार गंधर्व जी का जन्म कब हुआ, कौन से सन में हुआ, बता देना। 8 अप्रैल सन 1924 को। अरे बाप रे, क्या आप संगीत से जुड़े हुए हैं? नहीं, हमारी कक्षा में, हमारी पाठ्य पुस्तक में पाठ है उनका। अरे भाई वाह वाह वाह, कहेंगे आपको इतनी समझ रखते हैं। कोई पूछ ले भाई शास्त्रीय संगीत क्या है, शास्त्रीय संगीत में गंभीरता होती है। कहेंगे ये बच्चा ग्यारहवीं में है लेकिन संगीत की क्या समझ रखता है। <laughs> हाँ, तो ये ऐसा है कि आपको जो भी पाठ्यक्रम में, आपकी पाठ्यक्रम में हिंदी की मैं बात कर रही हूँ, जो शामिल है ना पाठ, उनको ध्यान से सुनो, समझो, ताकि किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन पाठ से संबंधित पूछ लिया जाए तो वो पूरी तरह से सही हो जाएगा। निधन सन उन्नीस सौ बानवे, जन्म स्थान ग्राम सुलेभावी, जिला बेलगांव, कर्नाटक। मूल नाम शिवपुत्र कोमकली, पिता सिद्धरमैया कोमकली, गायक और कोमकली मठ के प्रधान। निवास स्थान देवास, मध्य प्रदेश में। तो देखिए, जन्म हुआ था कर्नाटक में, लेकिन रहते कहाँ थे? मध्य प्रदेश, देवास में। देवास इंदौर सुना ही होगा आपने, ये इनका निवास स्थान। संगीत गुरु कौन रहे आपके? प्रोफेसर बी आर देवधर, जो महाराष्ट्र के प्रसिद्ध संगीताचार्य थे, तथा अंजनी बाई मालवेकर, जो प्रसिद्ध गायिका एवं संगीत गुरु रहीं। तो हर एक व्यक्ति के जीवन में गुरु का खास स्थान होता है। गुरु के मार्गदर्शन से ही हम अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते जाते हैं और लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं। तो अपने जैसे नाव में एक नाविक होना जरूरी होता है ना, वैसे ही जीवन में गुरु का होना आवश्यक होता है। तो उनके गुरु आप देख ही लीजिए, प्रसिद्ध हैं।
प्रमुख कृतियां, अब देखते हैं कि कुमार गंधर्व जी ने कौन-कौन सी रचनाएं की हैं। अनूप राग विलास एवं अनेक लेख, निबंध और टिप्पणियां, पत्र पत्रिकाओं में बिखरी अनेक रचनाएं अप्रकाशित, अनेक म्यूजिक कंपनियों द्वारा उनके गान के रिकॉर्ड तथा कैसेट जारी। सम्मान, सम्मान, सर्वोच्च सम्मान जो होता है ना, सर्वोच्च सम्मान क्या होता है? भारत का सबसे ऊंचा, सबसे ऊंचा सम्मान होता है भारत रत्न। तो कुमार गंधर्व जी को भारत रत्न की भी प्राप्ति हो गई और संगीत से वे जुड़े थे, तो संगीत के क्षेत्र में जो सर्वोच्च सम्मान होता है ना, कौन सा, देखते हैं। अब यहां पर देखो, भारत सरकार की संगीत नाटक अकादमी के सदस्य रहे, भारत भवन भोपाल के स्थायी सदस्य रहे, कालिदास सम्मान, राष्ट्रपति द्वारा पद्म भूषण, विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन द्वारा डीलिट की उपाधि, अनेक पुरस्कार, सम्मान एवं अलंकरण पुरस्कार। ओके, ये रहे आपके सम्मान। अब हम चलते हैं कि कब की बात है, कौन से अनुभवों को कुमार गंधर्व जी ने हम सबके साथ साझा किया है। तो वे हमारे साथ अनुभव साझा करते हैं कि बात है, बहुत बरसों पुरानी बात है, जब जब क्या हुआ था उस समय उन्होंने इसको आत्मकथात्मक शैली में लिखा है, इसलिए मैं शैली का प्रयोग किया है, मैं शब्द का प्रयोग किया है। और जब भी किसी भी रचना में मैं शैली के प्र, प्र, मतलब प्रयोग से रचना की जाती है तो उसको आत्मकथात्मक शैली कहा जाता है। ठीक है, तो मैं बीमार था, उस बीमारी में एक दिन मैंने सहज ही रेडियो लगाया और अचानक एक अद्वितीय स्वर मेरे कानों में पड़ा। स्वर सुनते ही मैंने अनुभव किया कि यह स्वर तो कुछ विशेष है, इसमें कुछ विशेषता है, रोज का तो नहीं है। यह स्वर सीधे मेरे कलेजे पर जा भिड़ा, मतलब सीधे दिल तक पहुंच गया कि इतना मधुर संगीत, इतना मधुर स्वर आखिर है किसका। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि यह स्वर किसका है। मैं तन्मयता से सुनता ही रहा, पूरे समर्पण भाव के साथ। गाना समाप्त होते ही गायिका का नाम घोषित किया गया। आप सुन रहे थे lata mangeshkar जी द्वारा ये गीत। तब कहीं जाकर कुमार गंधर्व जी को पता चला कि गायिका का नाम है lata mangeshkar. जैसे ही lata mangeshkar अनाउंस हुआ, तुरंत कुमार गंधर्व जी समझ गए ये दीनानाथ मंगेशकर की सुपुत्री ही होंगी। नाम सुनते ही मैं चकित हो गया एकदम।
मन ही मन एक संगति पाने का अनुभव हुआ। सुप्रसिद्ध गायक दीनानाथ मंगेशकर की अजब गायकी एक दूसरा स्वरूप लिए उन्हीं की बेटी की कोमल आवाज में सुनने का अनुभव प्राप्त हुआ और ऐसा लगा कि इस मश, मतलब एक प्रसिद्ध गायिका से मिला जाए। मुझे लगता है कि बरसात के पहले के किसी चित्रपट का वह कोई गाना था, तब से लता निरंतर गाती चली आ रही और मैं उनका गाना सुनता आ रहा हूं। लता के पहले सुप्रसिद्ध गायिका नूरजहां का अच्छा खासा चित्रपट संगीत में बोलबाला था, लेकिन लता जी के आने के बाद उनका जैसे वर्चस्व कम होता गया। नूरजहां के स्वरों में कुमार गंधर्व जी ने बताया है कि उनके गीतों में, उनके स्वरों में क्या था। हम्म तो देखिए यहां पर उन्होंने बताया है कि लता के पहले सुप्रसिद्ध गायिका नूरजहां का चित्रपट संगीत में अपना जमाना था, नूरजहां, परंतु उसी क्षेत्र में बाद में आई लता उनसे कहीं आगे निकल गई और इतनी आगे कि उनके बाद आने वाले भी उन्हें पीछे नहीं कर सके। कला के क्षेत्र में ऐसे चमत्कार कभी-कभी दिख पड़ते हैं, जैसे प्रसिद्ध सितारिये विलायत खां अपने सितार वादक पिता की तुलना में बहुत आगे चले गए। मेरा स्पष्ट मत है कि भारतीय गायिकाओं में लता के जोड़ की गायिका हुई नहीं, तभी तो शीर्षक दिया है bejod gayika lata mangeshkar, क्योंकि वे भी संगीतज्ञ रहे हैं, कुमार गंधर्व जी गायक भी रहे हैं, संगीत से अच्छी खासी समझ रखते हैं, तो वे सुनकर समझ रहे थे कि लता जी के जोड़ की तो कोई गायिका है ही नहीं। लता के कारण चित्रपट संगीत को विलक्षण लोकप्रियता प्रसिद्ध मतलब प्राप्त हुई। चित्रपट संगीत ने ऐसी प्रसिद्धि पाई कि फिर लौटकर कभी पीछे नहीं देखा। यही नहीं, लोगों का शास्त्रीय संगीत की ओर देखने का दृष्टिकोण भी एकदम बदल गया। सबको समझ में आने लगा कि अच्छा संगीत किसे कहते हैं। नई पीढ़ी, युवा पीढ़ी, बच्चे सब संगीत की तरफ जाने लगे, संगीत के प्रति अपनी रुचि दिखाने लगे। ये सब भी उन्होंने कहा है। आजकल घरों में सुनाई देने वाले बच्चों के गानों में बड़ा अंतर आ गया है। पहले लोग संगीत से इतने जुड़ते नहीं थे क्योंकि केवल शास्त्रीय संगीत था और शास्त्रीय संगीत में रहती है गंभीरता। अब बच्चे कैसे गंभीर हो जाएं, बच्चे तो चंचल रहेंगे। तो चित्रपट संगीत में चंचलता देखी गई और चित्रपट संगीत के बाद लता जी जब आई तो उनके गानों में चंचलता, चपलता, हास्य, श्रृंगार, प्रेम, करुण सब कुछ देखा गया, जबकि नूरजहां के गानों में सिर्फ मादकता ही दिखाई देती थी। ठीक है, अब क्या लता इस जादू का कारण नहीं है? कहने का तात्पर्य है कि लता ही इस जादू का कारण है कि छोटे-छोटे बच्चे, नई पीढ़ी भी संगीत के प्रति रुझान दिखा रही है। कोकिला का स्वर निरंतर कानों में पड़ने लगे तो कोई भी सुनने वाला उनका अनुकरण करने का प्रयत्न करेगा, यह स्वाभाविक है। जिसने भी लता जी के गीत सुने हैं वो सुनते ही चला जाएगा, बशर्ते कि एक बार ध्यान से सुन ले बस।
चित्रपट संगीत के कारण सुंदर स्वर मालिकाएं लोगों के कानों पर पड़ रही हैं। संगीत के विविध प्रकारों से उनका परिचय हो रहा है, उनका स्वर ज्ञान बढ़ रहा है। सुरीलापन क्या है, इसकी जो समझ है वो भी होती जा रही है। तरह तरह की लय के भी प्रकार उन्हें सुनाई पड़ते हैं और आकार युक्त लय के साथ उनकी जान पहचान होती जा रही है। कहने का तात्पर्य यह है कि संगीत होता क्या है, गाना कैसे गाए जाते हैं, किसी भी गीत या गाने में गानपन का होना जरूरी है, इससे भी सभी लोग परिचित हो रहे हैं। और ये कैसे कैसे संभव हुआ? लता जी के गाने के बाद, क्योंकि लता जी ने किसी एक तरीके का गाना नहीं गाया कि बस करुण में गा रही तो सिर्फ करुण में गा रही है, हंसी मजाक के गा रही है तो मेरे ख्वाबों में जो आए आके मुझे छेड़ जाए, तो बहुत सारे ऐसे गीत हैं कि हर तरह के वो जो गीत गाती हैं तो उसमें उसी तरह के लोग झूमने लगते हैं कि जरा सा झूम लूं मैं, अरे ना अरे ना अरे ना, ये सब जो गीत हैं उसमें मस्ती भी छा जाती है। और यदि बात करें करुण की, दुख की, शोक की, तो ऐ मेरे वतन के लोगों याद करिए, जिस तरह के गीत लता जी गाती हैं उसी तरह के भाव सुनने वाले के मन में उत्पन्न हो जाते हैं। यही उनके गीत की खास विशेषता रही है और इसी के चलते नई पीढ़ी संगीत से जुड़ रही है। इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि संगीत से जुड़ने का सबसे बड़ा जो कारण रही हैं वे लता जी रही हैं। इन सबका श्रेय लता को है। इस प्रकार उसने नई पीढ़ी के संगीत को संस्कारित किया है। आपसे यदि पूछा जाए कि संगीत को या नई पीढ़ी को संगीत के प्रति संस्कारित करने का श्रेय किसको जाता है, बिल्कुल अब आप बिल्कुल कह सकते हैं, साफ तौर पर कह सकते हैं कि लता जी के माध्यम से ही नई पीढ़ी को संगीत के संस्कार प्राप्त हुए। ठीक है, सामान्य मनुष्य में संगीत विषयक अभिरुचि पैदा करने में बड़ा हाथ बटाया है कि पहले लोग संगीत का सा से भी परिचित नहीं थे, लेकिन आजकल लोग गुनगुनाते हैं। गांव-गांव में पहुंच चुकी हैं लता जी। कोई किसी को जाने या ना जाने, गायिकाओं में सब कहते हैं ये लता जी का। पता है होता क्या है, मैं यदि अपने अनुभव शेयर करूं तो कोई भी गाना है, कोई भी हो गायक, सिंगर, फीमेल सिंगर है ना, लेकिन क्या कहेंगे ये लता जी गा रही हैं, क्योंकि नाम से सिर्फ लता जी को जानते हैं। lata mangeshkar, lata mangeshkar कौन है, lata mangeshkar, और किसी को वो पहचानना ही नहीं चाहते हैं। ये गांव-गांव में ये छवि है लता जी की। तो गांव हो, शहर हो, बच्चे हो, बुजुर्ग हो, सबके दिलों पर राज किया है लता जी ने अपने स्वरों के माध्यम से, अपने गीतों के माध्यम से। संगीत की लोकप्रियता, उसका प्रसार और अभिरुचि के विकास का श्रेय लता को ही देना पड़ेगा।
यहाँ पर पड़ेगा शब्द का प्रयोग इसलिए किया है कि चाहे कोई भी कुछ कह ले, लेकिन लता जी को ही इसका श्रेय जाता है कि संगीत की लोकप्रियता का श्रेय लता जी को, चित्रपट संगीत की प्रसिद्धि का श्रेय लता जी को, हर एक बच्चों में, बड़ों में, बूढ़ों में संगीत के प्रति रुचि श्रेय लता जी को। जहां जहां संगीत है वहां वहां लता लता है। जैसे तुम डाल डाल में पात पात ना, उसी तरह से लता जी हर लता में है, हर हर जगह है। सामान्य श्रोता को अगर आज लता की ध्वनि मुद्रिका और शास्त्रीय गायकी की ध्वनि मुद्रिका सुनाई जाए तो वह लता जी की ही ध्वनि मुद्रिका पसंद करेगा, क्योंकि शास्त्रीय संगीत को समझना हर किसी के वश की बात नहीं है। क्यों? उसके पीछे कारण है, क्योंकि शास्त्रीय संगीत का जो स्थायी भाव है वो गंभीरता है, और गंभीर होना हर किसी के वश की बात नहीं है ना। चंचलता, चपलता, बचपन, बालपन, ये सब मौज मस्ती इसमें जरूरी है। तो उनके गीतों में सब कुछ दिखाई देता है। गाना कौन से राग में गाया गया और ताल कौन सा था या शास्त्रीय ब्यौरा इस आदमी को सहसा मालूम नहीं रहता कि भाई कौन सा राग है, कौन सा सुर है। आ, मुझे तो रागों के नाम भी नहीं पता, लेकिन गीत बड़े अच्छे लगते हैं। कौन से? चित्रपट संगीत के, ठीक है। उसे इससे कोई मतलब नहीं कि राग मालकोस था या ताल त्रिताल था, भैरव था, क्या था। तो चाहिए बस मिठास जो उसे मस्त कर दे, जिसका वह अनुभव कर सके और वह स्वाभाविक ही है। कोई भी व्यक्ति जब कोई संगीत क्यों सुनता है, संगीत क्या करता है? कहते हैं ना, संगीत तो लाख रोगों की दवा है। संगीत रोते हुए चेहरे पर मुस्कुराहट ला देता है संगीत। लेकिन कौन सा संगीत? चित्रपट संगीत। शास्त्रीय संगीत तो और गंभीरता ले आएगा, <laughs> पता चला। खैर हम नहीं जानते तो उस विषय में हम कुछ कह भी नहीं सकते हैं, लेकिन यहाँ पर चित्रपट संगीत को ही कुमार गंधर्व जी ने सबसे बेजोड़ बताया है, क्योंकि जिस प्रकार मनुष्यता हो तो वह मनुष्य है, वैसे ही गानपन होगा तभी वह संगीत है। और गानपन आता है रियाज से, अभ्यास से, निर्मलता से, पूरी तल्लीनता से, श्रद्धा से, जो कि लता जी के गानों में साफ-साफ देखने को मिलता है। लता का कोई भी गाना लीजिए, उसमें शत प्रतिशत गानपन मौजूद मिलता है। लता की लोकप्रियता का मुख्य मर्म यह गानपन ही है। लता के गाने की एक और विशेषता है उनके स्वरों की निर्मलता। कोई भी गीत, किसी भी प्रसंग से संबंधित गीत हो, उसी उसी तरह के भाव डाल देती हैं, पिरो देती हैं लता जी। समझ में आया? मस्ती के भरा गीत में मस्ती, प्रेम श्रृंगार में प्रेम में डूब जाएगा व्यक्ति उनके गीतों को सुनकर।
करुण या शोक की बात हो तो उसी में डूब जाएगा, ठीक है। तो वो उसके साथ हर एक गाने के साथ न्याय करती हैं और ये न्याय प्रियता ही निर्मलता या प्योरिटी जिसको कहा जाता है कि हर एक के साथ न्याय करना। कभी कभी जैसे कुछ रियलिटी शोज आते हैं, सिंगिंग प्रोग्राम में, तो कहते हैं अरे आपने बिल्कुल गाने के साथ पूरा पूरा न्याय किया है। न्याय किया है मतलब यदि दुखी का गाना मस्ती में नहीं गाना है, मस्ती का गाना दुखों का नहीं गाना है, प्रेम का गाना विरह रस में नहीं गाना है। तो ये सारी बातें हैं कि जो भी, जैसे अभी हम संगीत के बारे में पढ़ रहे हैं और मैं कहूं, जैसे मान लो यहाँ लिखा है उनके स्वरों की निर्मलता, और मैं कहूं उनके स्वरों की निर्मलता, ये गाने की विशेषता। कहेंगे यार मैडम पढ़ा रही है, क्या क्या कर रही है ये? हो सकता है आप ही कमेंट सेक्शन में लिख दें मैडम वहां लिखा है वैसा तो आप पढ़िए, क्योंकि गाने के या कोई भी जो भाषा है उसी अनुरूप जब हम पढ़ते हैं तभी समझने में आसान होती है और मजा भी आता है। अब उनके पहले की पार्श्व गायिका नूरजहां भी एक अच्छी गायिका थी, इसमें संदेह नहीं है। तथापि उनके गाने में मादक उत्ताद ही दिखता था, सिर्फ मादकता दिखती थी। मादकता मतलब आ, जिसको हम कहें कि पूरी तरह से प्रेम में सिर्फ लीन रहना, उसके अलावा कुछ नहीं दिखाई देता था। ना करुणा थी, ना हास्य था, ना मनोरंजन था, ना मस्ती थी, कुछ नहीं, सिर्फ प्रेम में डूबे रहना, वो उनकी मादकता थी। किसकी आवाज में? नूरजहां के। नूरजहां के गीत आप सर्च करके सुनिएगा तो समझ में आएगा। लता के स्वरों में कोमलता और मुग्धता सब कुछ दिखाई देता है। ऐसा दिखता है कि लता का जीवन की ओर देखने का जो दृष्टिकोण है वही उनके गायन में निर्मलता के साथ झलकता है। और ये बात बिल्कुल सही है कि जिसका जो भी व्यक्ति है, जिसका व्यक्तित्व जिस तरह का रहता है ना, उसी तरह का आ, पढ़ाता भी है, लिखता भी है, गाता भी है। जो व्यक्ति जैसा होता है उसके कर्मों में वो व्यवहार झलकता है। बिल्कुल। अब जैसे कोई व्यक्ति यदि अनुशासित होगा तो उसके व्यवहार में अनुशासनता दिखाई देगी, और कोई व्यक्ति यदि सच्चा होगा तो उसकी बातों में सच्चाई दिखाई देगी। वो बार बार ये नहीं कहेगा मुझ पर भरोसा करो, मैं सच बोल रहा हूं, मैं सच बोल रहा हूं, सच्ची सच्ची कहने की आवश्यकता नहीं होगी, सच बोल रहा है। जो सही व्यक्ति होगा वो उसको समझ जाएगा, और जो नहीं होगा तो यथा दृष्टि तथा सृष्टि। जो जैसा है उसको दुनिया पूरी वैसी दिखाई देती है, और व्यक्ति जैसा मन से होता है वैसा ही व्यवहार से छलकता है। तो यही दिखता है कि लता जी का जो जीवन की ओर देखने का जो दृष्टिकोण था वही उनके गानों में भी झलकता है। हाँ, संगीत दिग्दर्शकों ने उनके स्वर की इस निर्मलता का जितना उपयोग कर लेना चाहिए था उतना नहीं किया है। जो भी संगीतज्ञ थे, म्यूजिशियन थे, कुमार गंधर्व जी ने कहा है कि जिस तरह से लता जी का उपयोग कर सकते थे संभवतः वैसा नहीं कर पाए। मैं स्वयं संगीत दिग्दर्शक होता तो लता को बहुत जटिल काम देता, ऐसे कहे बिना रहा नहीं जाता। आ, कुमार गंधर्व जी ने यह कहा कि यदि कभी मुझे ऐसा मौका मिलता तो मैं ऐसी जटिल कठिन कुछ ऐसे चैलेंज देता लता को, फिर देखता कि वो निभा पाती है कि नहीं। लेकिन कहने के पीछे उनका तर्क यही है कि हर जटिलता को वे पार करके बढ़ती। लता के गाने की एक और विशेषता है उनका नादमय उच्चार।
नादमय मतलब जो भी शब्दों का एक एक शब्द, एक एक शब्द यदि हम सुनेंगे ना बेटा, तो एक एक शब्द में वो वो स्वर देखा, चाहे वो हाँ हो या ना हो, चाहे ए हो बी, मतलब कहने का मतलब मेले, स्वर, मेरा, तुम्हारा, कुछ भी होगा, उस हर एक में ध्वनि, कंपन्नता नजर आएगी। उसके गीत के किन्हीं दो शब्दों का अंतर स्वरों के आलाप द्वारा बड़ी सुंदर रीति से भरा रहता है और ऐसा प्रतीत होता है कि वे दोनों शब्द विलीन होते होते एक दूसरे में मिल जाते हैं। यह बात पैदा करना बड़ा कठिन है, परंतु लता के साथ यह बात अत्यंत सहज और स्वाभाविक हो बैठी है। ऐसा माना जाता है कि लता के गाने में करुण रस विशेष प्रभावशाली रीति से व्यक्त होता है। ऐसा माना जाता है कि लता जी के गीतों में प्रमुख रूप से जो रस है वो करुण रस है। ठीक है, तो अब करुण रस, कुमार गंधर्व जी ने कहा है कि उनके अनुसार करुण रस के साथ उतना न्याय नहीं किया है, अपना अपना मानना है, पर मुझे खुद बात यह नहीं पचती। मेरा अपना मत है कि लता ने करुण रस के साथ उतना न्याय नहीं किया, बजाय कि मुग्ध श्रृंगार की अभिव्यक्ति करने वाले मध्य या द्रुतलय गाने लता ने बड़ी उत्कटता से गाए हैं। मेरी दृष्टि से उसके गायन में एक और कमी है, तथापि यह कहना कठिन होगा कि इसमें लता का दोष कितना है और संगीत दिग्दर्शकों का दोष कितना। लता का गाना सामान्यतः ऊंची पट्टी में रहता है। ऊंची पट्टी से समझ गए बच्चों, मैंने बताया था ना कि सप्तक इसे कहते हैं, सात स्वरों के मेल को सप्तक कहते हैं। और सप्तक तीन प्रकार के होते हैं, मंद सप्तक, मध्य सप्तक, तार सप्तक। सबसे हाई पिच जो रहती है वो तार सप्तक। तो ऊंची पट्टी उन्होंने तार सप्तक को कहा है कि अक्सर लता से ऊंची पट्टी में ही गाने गवाए गए हैं, क्यों उसको मध्य में नहीं गाया गया, गवाया गया? तो गाने में संगीत दिग्दर्शक उसे अधिकाधिक ऊंची पट्टी में ही गवाते हैं और उसे अकारण ही चिल्लवाते हैं, क्या पता क्यों। एक प्रश्न उपस्थित होता है कि शास्त्रीय संगीत में लता का स्थान कौन सा है? हम्म, ये भी प्रश्न है कि कोई पूछे कि अच्छा ठीक है, मान गए भाई कि लता जी चित्रपट संगीत में सबसे उच्च हैं, सर्वोपरि हैं, लेकिन प्रश्न ये कोई पूछ ले कि शास्त्रीय संगीत में लता का कौन सा स्थान है? तो देखो कुमार गंधर्व जी ने उनको साफ साफ जवाब दिया है कि मेरे मत से यह प्रश्न खुद ही प्रयोजनहीन है, अकारण है, क्योंकि हम लता का चित्रपट संगीत के साथ साथ या शास्त्रीय संगीत के साथ उसकी तुलना नहीं कर सकते। उसका कारण यह है कि शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में तुलना हो ही नहीं सकती, दोनों अपने अपने अलग अलग है। जैसे कोई कहे कि बताइए महेंद्र सिंह धोनी अच्छा खेलते हैं या फिर श्रेया घोषाल अच्छा गाती हैं? तो कोई कहे भैया प्रश्न तो सुधार ले, तू क्या बोल रहा है। कहने का तात्पर्य यही है कि शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत का कोई तुलना नहीं की जा सकती, अपने आप में दोनों अलग अलग हैं। हाँ, वो क्या है ये हम बता सकते हैं, लेकिन कौन ऊपर है कौन नीचे, कौन सही है कौन गलत, किसे अच्छा माना जाए किसको नहीं, ये प्रश्न गलत है। ठीक है, तो उसका कारण यह है कि शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में तुलना हो ही नहीं सकती। जहां गंभीरता शास्त्रीय संगीत का स्थायी भाव है, वहीं जल दलय और चपलता चित्रपट संगीत का मुख्य गुणधर्म है। चित्रपट संगीत का ताल प्राथमिक अवस्था का ताल होता है, जबकि शास्त्रीय संगीत में ताल अपने परिष्कृत रूप में पाया जाता है। चित्रपट संगीत में आधे तालों का उपयोग किया जाता है। उसकी लयकारी बिल्कुल अलग होती है, आसान भी होती है। किसकी? चित्रपट संगीत की। चित्रपट संगीत को आधे ताल में गाया जाता है, मतलब उतना सुर ताल लय, कौन सी ताल है, कहरवा है और कौन सी भैरवी है, कौन सी ताल है, ये सब शास्त्रीय संगीत में पता होगा। चित्रपट संगीत में आधी आधी तालों का ही प्रयोग होता है, उपयोग होता है। उसकी लयकारी बिल्कुल अलग होती है, आसान होती है। यहाँ गीत और आघात को ज्यादा महत्व दिया जाता है, सुलभता और लोच को अग्र स्थान दिया जाता है। तथापि चित्रपट संगीत गाने वाले को शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी आवश्यक है और लता के पास निसंशय है। चित्रपट संगीत गाने वाले को शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी होना चाहिए। एक बात और ध्यान सुनो कि हम ये नहीं कह सकते कि चित्रपट संगीत शास्त्रीय संगीत से बिल्कुल अलग है या विपरीत है। जो भी चित्रपट संगीत से जुड़े हैं उन्हें शास्त्रीय संगीत की भी जानकारी होनी ही चाहिए। जब शास्त्रीय संगीत की जानकारी होगी तभी चित्रपट संगीत के साथ न्याय कर पाएंगे। समझ में आया? तो ये उन्होंने कहा है कि चित्रपट संगीत गाने वाले को शास्त्रीय संगीत की उत्तम जानकारी होनी आवश्यक है और वह लता के पास निसंशय है। मतलब लता जी को शास्त्रीय संगीत का भी ज्ञान था, तब कहीं जाकर वो चित्रपट संगीत में अपना नाम शीर्ष पर रख पाई। समझ में आया कि ऐसा नहीं है कि चित्रपट संगीत को कोई भी उठकर गाने लगा और मशहूर बन गए। हम्म, समझ में आया बच्चों? तीन साढ़े तीन मिनट के गाए हुए चित्रपट के किसी गाने का और एकाध खानदानी शास्त्रीय गायक की तीन साढ़े तीन घंटे की महफिल, इन दोनों का कलात्मक और आनंदात्मक मूल्य एक ही है।
ऐसा मैं मानता हूं। कहा है लेखक ने, किसी उत्तम लेखक का कोई विस्तृत लेख जीवन के रहस्य का विशद रूप में वर्णन करता है। वही रहस्य छोटे से सुभाषित का नन्ही सी कहावत में सुंदरता और परिपूर्णता से प्रकट होना भी दृष्टिगोचर होता है। उसी प्रकार तीन घंटों की रंगदार महफिल का सारा रस लता की तीन मिनट की ध्वनि मुद्रिका में आस्वादित किया जा सकता है। आपने सुना होगा गागर में सागर भरना। कोई किसी बात को बड़े विस्तार के साथ कह पाता है और कोई उसी बात को बड़े संक्षिप्त रूप में कह जाता है और लोग समझ भी जाते हैं। यही है चित्रपट संगीत और शास्त्रीय संगीत कह सकते हैं। उसका एक एक गाना एक संपूर्ण कलाकृति होता है। स्वर, लय, शब्दार्थ, वही त्रिवेणी संगम और महफिल की बेहोशी उसमें समाई होती है। वैसे देखा जाए तो शास्त्रीय संगीत क्या और चित्रपट संगीत क्या। अंत में रसिक को आनंद देने की सामर्थ्य किस गाने में कितनी है, इस पर महत्व ठहराना उचित है। मैं तो कहूंगा कि शास्त्रीय संगीत भी रंजक ना हो तो बिल्कुल ही नीरस ठहरेगा, मतलब उसमें भी थोड़ा तो मनोरंजन होना चाहिए। अनाकर्षक प्रतीत होगा, उसमें कुछ कमी सी प्रतीत होगी। गाने में जो गानपन प्राप्त होता है वह केवल शास्त्रीय बैठक के पक्केपन की वजह से, ताल, स्वर के, सुर के निर्दोष गान के कारण नहीं। गाने की सारी मिठास, सारी ताकत उसकी रंजकता पर मुख्यतः अवलंबित होती है, डिपेंडेंट रहती है। और रंजकता का मर्म रसिक वर्ग के समक्ष कैसे प्रस्तुत किया जाए, किस रीति से उसकी बैठक बिठाई जाए और श्रोताओं से कैसे सुसंवाद साधा जाए, इसमें समावेश है। किसी मनुष्य का अस्थि पंजर और एक प्रतिभाशाली कलाकार द्वारा उसी मनुष्य का तैल चित्र, इन दोनों में जो अंतर होगा वही गायन के शास्त्रीय गान और उनकी स्वर द्वारा सुसंगत अभिव्यक्ति में होगा। एक अस्थि पंजर और एक पेंटिंग में जो अंतर होगा वही यहां पर अंतर बताया है। संगीत के क्षेत्र में लता का स्थान अव्वल दर्जे के खानदानी गायक के समान ही मानना पड़ेगा। क्या लता तीन घंटों की महफिल जमा सकती हैं? <laughs> ऐसा संशय व्यक्त करने वालों से मुझे भी एक प्रश्न पूछना है, क्या कोई पहली श्रेणी का गायक तीन मिनट की अवधि में चित्रपट का कोई गाना उसकी कुशलता और रसोत्कटता से गा सकता है? रस उत्कटता नहीं, यही उस प्रश्न का उत्तर है जो उन्हें देना चाहिए। खानदानी गवैयों का ऐसा भी दावा है कि चित्रपट संगीत के कारण लोगों की अभिरुचि बिगड़ गई है। कहने का तात्पर्य कि लोगों का क्या मानना है कि भैया चित्रपट संगीत ने लोगों के कान खराब कर दिए। तो कुमार गंधर्व जी ने कहा है कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़े नहीं हैं, लोगों के कान सुधार दिए हैं। बच्चा बच्चा हर एक व्यक्ति संगीत की परख करने लगा है, संगीत से जुड़ने लगा है, सुर में गुनगुनाने लगा है। ये कैसे संभव हुआ? चित्रपट संगीत के आने के बाद।
चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़ दिए, ऐसा आरोप भी लगाया है, पर मैं समझता हूं कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान खराब नहीं किए, उल्टे सुधारे हैं। ये विचार पहले ही व्यक्त किए हैं, उनकी पुनरुक्ति नहीं करूंगा। सच बात तो यह है कि हमारे शास्त्रीय गायक बड़ी आत्मसंतुष्ट वृत्ति के हैं। संगीत के क्षेत्र में उन्होंने अपनी हुक्मशाही स्थापित कर रखी है। शास्त्र शुद्धता के कर्मकांड को उन्होंने आवश्यकता से अधिक महत्व दे रखा है, मगर चित्रपट संगीत द्वारा लोगों की अभिजात संगीत से जान पहचान होने लगी है कि क्या है संगीत, कैसे गाया जाता है। सबके मन में संगीत के प्रति रुचि उत्पन्न होने लगी है। उनकी चिकित्सक और चौकस वृत्ति अब बढ़ती जा रही है। केवल शास्त्र शुद्ध और नीरस गाना उन्हें नहीं चाहिए। शास्त्र शुद्ध और नीरस गाना पब्लिक को नहीं चाहिए। ये बिल्कुल हम भी सहमत हैं इस बात से कि लोगों को संगीत में आनंद चाहिए, रस चाहिए। यदि नीरस होगा, सिर्फ शास्त्र ही शास्त्र की शुद्धि होगी, नीरस होगा तो कोई भी उस गाने को नहीं सुनना चाहेगा। उन्हें तो सुरीला और भावपूर्ण गाना चाहिए जो उनके दिल तक पहुंचे। और यह क्रांति चित्रपट संगीत ही लाया है। चित्रपट संगीत समाज की संगीत विषयक अभिरुचि में प्रभावशाली मोड़ लाया है। चित्रपट संगीत की लचकदारी उसकी एक और सामर्थ्य है। हाँ, ऐसा मुझे लगता है। संगीत की मान्यताएं, मर्यादाएं, झंझटें सब कुछ निराली हैं। चित्रपट संगीत का तंत्र ही अलग है। यहाँ नवनिर्मित की बहुत गुंजाइश है। चित्रपट संगीत के माध्यम से नवनिर्मित मतलब नया नया जो है उसको खोज की जा सकती है। जैसा शास्त्रीय रागदारी का चित्रपट संगीत दिग्दर्शकों ने दिग्दर्शकों ने उपयोग किया, उसी प्रकार राजस्थानी, पंजाबी, मारो थारो, मारो ढोलना, ऐसा गाना है ना राजस्थानी, फिर पंजाबी, फिर बंगाली, प्रदेश के लोकगीतों के भंडार को भी उन्होंने खूब लूटा। यह हमारे ध्यान में रहना चाहिए। धूप का कौतुक करने वाले पंजाबी लोकगीत, रुक्ष और निर्जल राजस्थान में पर्जन्य की याद दिलाने वाले गीत, पहाड़ों की घाटियों खोरों में प्रतिध्वनित होने वाले पहाड़ी गीत, ऋतु चक्र समझाने वाले गीत और खेती के विविध कामों का हिसाब लेने वाले कृषि गीत और ब्रजभूमि में समाविष्ट सहज मधुर गीतों का अतिशय मार्मिक व रसानुकूल उपयोग चित्रपट क्षेत्र के प्रभावी संगीत दिग्दर्शकों ने किया और आगे भी करते रहेंगे। थोड़े में कहूं तो संगीत का क्षेत्र विस्तीर्ण है, क्योंकि संगीत सूक्ष्म नहीं है, संगीत विस्तीर्ण है। वहां अब तक अलक्षित, असंशोधित, अदृष्टपूर्व ऐसा खूब बड़ा प्रांत है। तथापि बड़े जोश से इसकी खोज और उपयोग चित्रपट के लोग करते चले आ रहे हैं। ऐसा हम नहीं कह सकते कि संगीत पूरी तरह से पूर्ण हो चुका है। संगीत का क्षेत्र बहुत व्यापक है, जिसका छोर अभी तक दिखाई नहीं दिया है। जितना हम आगे बढ़ते जाएंगे उतना इससे सीखते जाएंगे।
फलस्वरूप चित्रपट संगीत दिनों दिन अधिकाधिक विकसित होता जा रहा है। ऐसे इस चित्रपट संगीत क्षेत्र की लता अनभिषिक्त साम्राज्ञी हैं। चित्रपट संगीत की साम्राज्ञी। और भी कई पार्श्व गायिकाएं हैं, पर लता की लोकप्रियता इन सभी से कहीं अधिक है। उसकी लोकप्रियता के शिखर का स्थान अचल है। वो हमेशा अचल रही, क्योंकि 50-60 वर्षों तक निरंतर टॉप पर रहना, वो हस्ती निराली है। बीते अनेक वर्षों से गाती आ रही, फिर भी उनकी लोकप्रियता अबाधित है, किसी भी तरह की कोई बाधा नहीं है। लगभग आधी शताब्दी तक जन मन पर सतत प्रभुत्व रखना आसान नहीं है। सबके दिलों पर राज करना, वो भी आधी शताब्दी तक असंभव सा प्रतीत होता है, लेकिन लता जी ने ऐसा किया। ज्यादा क्या कहूं, एक राग भी हमेशा टिक नहीं, टिका नहीं रहता। भारत के कोने कोने में लता का गाना जा पहुंचे, यही नहीं परदेश में भी उनका गाना सुनकर लोग पागल होते हैं। यह क्या चमत्कार नहीं? हाँ, यह चमत्कार हम प्रत्यक्ष देख रहे हैं। ऐसा कलाकार शताब्दियों में शायद एक ही पैदा होता है। ऐसा कलाकार आज हम सबके बीच है। और अब यदि हम बात करें तो लता जी लगभग 80-85 वर्ष की आयु में इस दुनिया को, लोक को छोड़कर जा चुकी हैं। उनकी आत्मा को हम शांति देते हैं, प्रभु उनकी आत्मा को शांति दे और वो हमेशा हमारे बीच अमर रहेंगी। उसे अपनी आंखों के सामने घूमता फिरता देख पा रहे हैं, कितना बड़ा भाग्य है हमारा। अब हम चलते हैं प्रश्नोत्तरों की तरफ। lata mangeshkar ने नई पीढ़ी के संगीत को संस्कारित किया है। संगीत की लोकप्रियता, उसका प्रसार और अभिरुचि के विकास का श्रेय लता को ही देना पड़ेगा। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? यदि हाँ तो अपने पक्ष प्रस्तुत करें। बिल्कुल, हम इस कथन से सहमत हैं। प्रस्तुत पाठ में महान गायक और संगीत मनीषी कुमार गंधर्व ने विलक्षण गायिका स्वर साम्राज्ञी lata mangeshkar की गान विद्या के विभिन्न पक्षों पर सूक्ष्मता पूर्वक विचार किया है और संगीत क्षेत्र में उनके अमूल्य योगदानों को उद्घाटित किया है कि इस क्रम में उनका स्पष्ट अभिमत है कि अद्भुत अपूर्व गायिका lata mangeshkar में नई पीढ़ी के संगीत को संस्कारित किया है। लोकप्रियता, उसके प्रसार और जनरुचि के विकास का सर्वाधिक श्रेय उन्हीं को जाता है। लेखक का उपयुक्त मंतव्य हमें सर्वथा सार्थक और समीचीन प्रतीत होता है। यद्यपि लता से पहले भी अनेक अच्छी गायिकाएं हुई, उनमें नूरजहां जैसी श्रेष्ठ चित्रपट संगीत गायिकाएं भी हैं, पर लता के आगमन से चित्रपट संगीत की लोकप्रियता में अप्रत्याशित वृद्धि हुई। इतनी वृद्धि कि लगता है कि चमत्कार हुआ। यस, चित्रपट संगीत सातवें आसमान पर छा गया लता के आने से। साथ ही इससे शास्त्रीय संगीत के प्रति लोगों का दृष्टिकोण भी बदला। लता के संगीत के प्रभाव से नन्हे मुन्ने बच्चे भी अब स्वर में गुनगुनाते हैं। सबका रुझान, सबकी रुचि संगीत के प्रति हो गई है। वास्तव में लता का स्वर ही ऐसा है जिसे निरंतर सुनने रहने से सुनने वाला सहज रूप में ही उनका अनुकरण करे, उनको फॉलो करने लगता है।
lata mangeshkar ने चित्रपट संगीत को काफी ऊंचाई दी है, जिससे लोगों के कानों की सुंदर सुंदर स्वर लहरियां पड़ रही हैं कानों में, ठीक है। तो बताया यही है उन्होंने कि लता जी के जो स्वर हैं उसमें संगीत के विविध प्रकारों से उनका परिचय प्रेम बढ़ा है। साधारण लोगों में भी संगीत की सूक्ष्मता और समझ आ रही है। इन सारी बातों के लिए निसंदिग्ध रूप से lata mangeshkar ही श्रेय की योग्य अधिकारिणी है। चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़े नहीं, सुधारे हैं। ऐसा किसका कहना है? कुमार गंधर्व जी का। इस संबंध में आपके क्या विचार हैं? हम लेखक के विचारों से शत प्रतिशत सहमत हैं कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़े नहीं हैं, सुधारे हैं। कुमार गंधर्व की राय और मेरी राय एक जैसी है। शास्त्रीय संगीतकार कहते हैं कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान कान बिगाड़ दिए, उन्हें अब शास्त्रीय संगीत नहीं भाता। कुमार गंधर्व इस बारे में विपरीत ख्याल रखते हैं। उनका मानना है कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कानों में सुधार किया है, संगीत के प्रति लोगों की रुचि बढ़ी है, लोगों का रुझान बढ़ा है। कुमार गंधर्व ने कहा है कि चित्रपट संगीत ने लोगों के संगीत के प्रति रुचि बढ़ाई है। हम भी यही मानते हैं। भारतीय फिल्मों ने संगीत को नए आयाम दिए हैं, हर वर्ग के लोगों के दिलों में ये छाए हैं। आज फिल्मों में निर्माता इन्हें बेचकर मुनाफा कमा रहे हैं। तो क्या पता चलता है कि लोगों की संगीत के प्रति कितनी रुचि बढ़ गई है। और बात करें यदि हम लता जी के गीतों की, तो लता जी के गीत हर एक पीढ़ी, जैसे अभी मैं स्कूल में भी प्रत्यक्ष रूप से और आपसे भी पूछूं कि आपको सबसे अधिक कौन सी गायिका पसंद है या संगीत में कौन से ऐसे सिंगर हैं जो आपको पसंद हैं, कौन आपको लगता है कि ये इनकी तरह तो सच में मतलब आप टॉप बेस्ट हैं, तो लता जी का नाम आता है। आज की युवा पीढ़ी के मुंह से भी मैंने सुना है, प्रत्यक्ष रूप से प्रश्न भी किए हैं। जैसे ये पार्ट एनसीईआरटी 11th class में भी है, जब मैंने बच्चों से प्रश्न किए तो उन्होंने कहा कि मैडम हमें लता जी के ही गाने पसंद हैं, भले ही वो आज आपकी ही बराबरी के हैं, न्यू जनरेशन है। तो क्या है इसमें? क्योंकि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान बिगाड़े नहीं हैं, सुधार दिए हैं, संगीत के प्रति रुचि बढ़ गई है। ऊंची पट्टी में गायन से आप क्या समझते हैं? तो ऊंची पट्टी, तार सप्तक, अंतिम स्वर। गायन में अधिकाधिक ऊंचे तार सप्तक के स्वरों का प्रयोग। जैसा अभी मैंने बताया कि आ, सात स्वरों के मेल को सप्तक, सप्तक तीन प्रकार, मंद सप्तक, मध्य सप्तक, तार सप्तक। तार सप्तक मतलब हाई पिच, एकदम पूरे ऊंचाई से गाना। तो जो संगीतज्ञ थे, जो संगीत दिग्दर्शक थे, उन्होंने, कुमार गंधर्व जी ने उनसे कहा है, उन पर आरोप लगाया है कि संगीत दिग्दर्शकों ने लता से हमेशा तार सप्तक में ही गाने गवाए, उनको सिर्फ चिल्लवाया। उन्होंने कहा कि यदि मैं लता से गवाता तो कुछ अलग तरह के गीत गवाता। तो ऊंची पट्टी में गाने गायन से आप क्या समझते हैं?
गायन में अधिकाधिक ऊंचे तार सप्तक के स्वरों का प्रयोग। लेखक की दृष्टि में लता के गायन में एक और कमी है कि उनका गायन, उनका गाना सामान्यतः ऊंची पट्टी में ही रहता है। अब यह भी बताया कि अब ये लता की कमी का है या जो संगीत दिग्दर्शक हैं जो उनसे गवा रहे हैं उनकी कमी का है। गाने में संगीत दिग्दर्शक उन्हें अधिकाधिक ऊंची पट्टी में गवाते हैं, अर्थात तार सप्तक के स्वरों का प्रयोग करवाते हैं और अकारण ही चिल्लवाते हैं। सामान्य रूप से भी गवा सकते हैं, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं किया। संगीत का क्षेत्र ही विस्तीर्ण है, वहां अब तक अलक्षित, असंशोधित और आदृष्ट पूर्व ऐसा खूब बड़ा प्रांत है। तथापि बड़े जोश से इसकी खोज और उपयोग चित्रपट के लोग करते चले आ रहे हैं। इस कथन को वर्तमान फिल्मी संगीत के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। क्या है ये? देखो, बिल्कुल कथन सत्य है कि संगीत का क्षेत्र विस्तीर्ण है। संगीत का क्षेत्र कोई ऐसा नहीं है कि भाई ये बिल्कुल सूक्ष्म हो कि आज शुरू हुआ कल खत्म, हम सब कुछ जानते हैं संगीत में, हमने तो सारा कुछ सीख लिया। <laughs> ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो संगीत को पूरी तरह से जान ले। हाँ, कुछ हैं संगीतज्ञ हैं जिन्हें संगीत की खासी समझ है, लेकिन उसके बावजूद भी लेखक ने कहा है, कुमार गंधर्व जी ने कहा है कि संगीत का क्षेत्र इतना व्यापक है कि उसको पूरी तरह से जानना समझना कठिन सा है। भारतीय परंपरा में तो यह जैसे रचा बसा है, इसकी छाप भारतीय फिल्मों में देखी जाती है कि हर तरफ, मतलब विस्तीर्ण का मतलब कि हर तरफ, हर क्षेत्र में छाया हुआ है। वहां की कोई फिल्म बिना गाने की पूरी नहीं होती। विदेशी फिल्मों की तरह प्रयास किए गए कि हिंदी फिल्में बिना गाने की बनाया जाए, लेकिन वो चली ही नहीं। आज भी हमारी फिल्मों में शास्त्रीय संगीत की छाप मिलती है। यह परंपरा आज की नहीं है बल्कि वर्षों पुरानी है। इसमें विभिन्न प्रकार के प्रयोग मिलते हैं। चित्रपट संगीत चित्रपट शास्त्रीय संगीत की गंभीरता के स्थान पर लय तथा चपलता को स्थान देते हैं। आ, शास्त्रीय संगीत में प्रमुख क्या होता है? गंभीरता, जबकि चित्रपट में लय और चपलता। शास्त्रीय संगीत में ताल का परिष्कृत तथा शुद्ध रूप देखने को मिलता है और चित्रपट में ऐसा नहीं होता। आधे तालों का ही प्रयोग होता है किसमें? चित्रपट संगीत में। इस कारण से आम व्यक्ति भी थोड़े प्रयास से गा सकता है। आज फिल्मी गीतों में पॉप, शास्त्रीय संगीत, लोक गीतों का मिश्रण देखने को मिलता है। ये प्रयोग तेजी से हो रहे हैं और लोगों द्वारा सराहे भी जा रहे हैं। अगला है lata mangeshkar का परिवार संगीत से पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। उनके परिवार के अन्य सदस्यों के बारे में जानकारी बताइए। तो ये हमें पता होना चाहिए कि उनके पिता रंगमंच के कलाकार और गायक भी थे। इनके परिवार भी भाई हृदयनाथ मंगेशकर, बहन उषा मंगेशकर, मीना मंगेशकर, आशा भोसले, सभी ने संगीत को अपनी आजीविका चुना। हालांकि लता का जन्म इंदौर में हुआ था, लेकिन उनकी परवरिश महाराष्ट्र में हुई। वे बचपन से ही गायक बनना चाहती थी। तो हम देखते हैं कि जैसी परवरिश, जैसे संस्कार, जैसा माहौल रहता है, एक छोटे से नन्हे शिशु का जन्म परवरिश जिस तरह के माहौल में होती है उसमें उसी तरह के गुणों का विकास होता है। कुछ होती है जैसे अस्क्राइब्ड आइडेंटिटी और अचीव्ड आइडेंटिटी। अस्क्राइब्ड मतलब जो बाय बर्थ हमें मिलती है, जैसे रंग, रूप, जाति, धर्म, ये सब हमें बाय बर्थ मिल गया जन्म के साथ। लेकिन कुछ अचीव्ड होती हैं आइडेंटिटी जिन्हें हम मेहनत से प्राप्त करते हैं। तो कुछ अचीव्ड और अस्क्राइब्ड मैच भी हो जाती हैं कि जो उन्हें चाहिए था वही उनके परिवार में मिल गया। और कुछ लोगों को परिवार से बड़ी मिन्नतें, प्रार्थनाएं करनी होती हैं, तब कहीं जाकर उनके सपने पूरे हो पाते हैं। लेकिन फिर जब वो पहचान बनाते हैं तो शीर्ष पर पहुंच जाते हैं। लेकिन लता जी का परिवार ही संगीत से जुड़ा हुआ था, ये उनके लिए अच्छी बात है। आप कौन-कौन बच्चे ऐसे हैं कमेंट सेक्शन में अपने नाम के साथ बताइए जो गाने में शौक रखते हैं। लता जी के कौन-कौन से गाने आपको पसंद हैं ये भी मुझे बताइएगा। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा हाँ क्या है, bejod gayika lata mangeshkar जी पर आधारित कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, लिखा था कुमार गंधर्व जी ने। आशा करती हूँ बहुत ध्यानपूर्वक आपने हर एक बात को सुना, हर कथन को सुना, चित्रपट, शास्त्रीय संगीत के अंतर को समझ गए हैं आप। उन दोनों में तुलना नहीं करना है ये भी समझ गए, क्यों नहीं करना है वो भी आप समझ गए। तो इसी तरह से हर एक पार्ट को हम बहुत अच्छे से आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे। तो आपको बने रहना है मेरे साथ magnet brains Hindi medium पर। मिलेंगे अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye bye, thank you so much.